हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains के इस शानदार यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं जीशान, आपका maths मेंटोर, और क्लास 10th के लिए आज लेकर आया हूं real numbers के एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चन का Part 1। इस Part 1 में अपन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो रे-, आपके real numbers जो Chapter 1 है ना, उसके पूरे एक तरह से मिक्सचर क्वेश्चंस देखेंगे, सारे टाइप के मिक्स होके आ जाएंगे। एक बार फिर मैं आपका स्वागत करना चाहता हूं इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है Magnet Brains, जहां किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक के सारे बच्चों को सारे सब्जेक्ट्स की सारी एजुकेशनल वीडियोस रिच क्वालिटी में मिलती हैं and that too free of cost. जी हां, बात 10 15 20 वीडियोस की नहीं है, बात है पूरे कोर्स की, पूरे सिलेबस की। आप चाहे क्लास 6 के बच्चे हो या क्लास 11th के बच्चे हो, या आपको फिजिक्स पढ़नी हो या आपको सोशल साइंस पढ़नी हो, कोई भी सब्जेक्ट बॉस, अगर आप क्लास 12th तक के कोई भी बच्चे हैं ना, तो आपको Magnet Brains की वेबसाइट, Magnet Brains का यूट्यूब चैनल और Magnet Brains की ऐप, तीनों पर यूनिफॉर्मली बढ़िया कंटेंट वीडियोस फॉर्मेट में मिलने वाला है and that too free of cost. Return में भाई हमें भी आपसे एक चीज चाहिए और वो है सिर्फ और सिर्फ आपका रेगुलरली आना और पढ़ाई करना हमारे वीडियोस के थ्रू, और हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों तक पहुंचाना ताकि वो भी परफेक्टली प्रॉपरली एक टाइम टेबल के तहत पढ़ाई कर सकें। तो दोस्त चलो आओ शुरू करते हैं अपन real numbers के एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चन का Part 1। देखो यार, ये करना जरूरी क्यों है? Real numbers का एक्स्ट्रा प्रैक्टिस क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूं मैं क्योंकि बहुत ज्यादा बच्चों को ये लगता है कि ये चैप्टर थोड़ा सा अटपटा है। मेरा मानना है कि ये अटपटा चैप्टर नहीं है, ये बहुत ही बहुत ही अच्छा चैप्टर है और अब जितना रह गया है अब तो बहुत ही अच्छा चैप्टर बच गया है। हाँ, Euclid division lemma, Euclid division algorithm, ये जो बहुत बड़ी एक टेंशन थे बच्चों के लिए वो तो हट ही गए। तो अब बचा क्या भाई? अब जो बचा है ना, the remaining part of this chapter, वो बहुत सटीक और बहुत इजी कॉन्सेप्ट्स हैं यार उसके, है ना। The fundamental theorem of arithmetic की बात कर लो <clears throat> जो कि थ्योरम 1.1 है, या फिर थ्योरम 1.2 की बात कर लो। कुछ भी ऐसी चीजें हो बेटा, आप आराम से उनको डिटेल में पढ़ सकते हो। यार मैंने पढ़ाया है, मैंने समझाया है, पूरे वीडियोस देख लो ना, पूरी प्लेलिस्ट आपके सामने है, है ना। कोई भी दिक्कत हो भाई कमेंट करो किसी वीडियो में, कमेंट में मैं जरूर आपको रिप्लाई दूंगा। चलो भाई बात बहुत हो गई, कॉपी किताब निकाल लो, पढ़ाई की बातें करते हैं। अब, अब पढ़ लेते हैं। सबसे पहला आपका कॉन्सेप्ट था प्राइम फैक्टराइजेशन का, और वही उसी से रिलेटेड अपन क्वेश्चन करेंगे। ठीक है सर। <clears throat> क्वेश्चन है express each of the following integers as a product of its prime factors. बच्चों 420, मेरी बात सुनना, 420, 420। सर इसके प्राइम फैक्टराइजेशन ढूंढने के लिए इसको बच्चे एलसीएम बोलते हैं यार, लेकिन ये एलसीएम नहीं है।
इसका प्राइम फैक्टराइजेशन ऐसे निकलता है, आपने सीखा है छोटी क्लासेस में, मुझे सिखाने की जरूरत नहीं है। टू से जाएगा तो टू टू जा फोर, टू वन जा टू और जीरो। फिर ये टू से जाएगा सर तो क्या होगा सर, फिर ये टू से जाएगा तो टू वन जा टू, जीरो फाइव, थ्री से जाएगा सर ये, है ना, टू से अब नहीं जाएगा, डिवाइड नहीं होगा। थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव से जाएगा सर अब ये, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, है ना, और सेवन बचा, सेवन से सेवन चला जाएगा, सेवन वन जा सेवन। <clears throat> तो बच्चों 420 जो 420 है ना, ये हम लिख सकते हैं two into two into three into five into seven. अच्छा टू इंटू टू को मैं टू की पावर टू लिख सकता हूं, yes I can write it down. तो सर टू इंटू टू को I can write like two की power two into three into five into seven, three into five into seven, that's it. और बच्चों सारे पार्ट्स कराऊंगा मैं, अगर आपको समझ आ गया हो तो आप क्वेश्चन टू पे जा सकते हो, स्किप कर दो वीडियो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मैं आपको ये तीनों पार्ट्स और सिखाऊंगा। आपको अगर समझ में आ गया तो पॉज करो वीडियो या वीडियो चलने दो, आप इसके प्राइम फैक्टराइजेशन, इसके और इसके सबके प्राइम फैक्टराइजेशन खुद से ढूंढो, ठीक है। आगे बात आती है सिक्स फोर सिक्सटी एट की, फोर सिक्सटी एट की, ठीक है, फोर सिक्सटी एट की। लो भैया हटाओ इसको, फोर सिक्सटी एट। चलो शुरू करते हैं सर। टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट। सोचो class 10th में आप लोग ये सीख रहे हो <laughs> जो क्लास सिक्स्थ में सीख चुके हैं। टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, थ्री से चला जाएगा बेटा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री से चला जाएगा बच्चा, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, और फिर ये थर्टीन आया, ये थर्टीन से चला जाएगा, थर्टीन वन जा थर्टीन। बच्चा क्या लिख सकते हैं फोर सिक्सटी एट को? We can write two into two into three into three, that is two की power two into three into three मतलब थ्री की पावर टू, है ना, टू की पावर टू, थ्री की पावर टू और थर्टीन, थर्टीन को अपन नॉर्मली थर्टीन लिख देंगे। नेक्स्ट सर अब क्या है, नाइन फोर्टी फाइव, नाइन फोर्टी फाइव, चलो भाई नाइन फोर्टी फाइव देखते हैं सर, नाइन फोर फाइव। सर थ्री से शुरू करते हैं, टू से तो ये डिवाइड होगा नहीं, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर से थ्री से चला जाएगा सर ये, ठीक है, लेकिन ध्यान से डिवाइड करना, थ्री वन जा थ्री और कई बच्चे फाइव लिख देंगे, बस ये गलत हो जाएगा।
भैया थ्री वन जा थ्री, थ्री वन फाइव को थ्री से डिवाइड करोगे ना तो वन फाइव नहीं वन जीरो फाइव आएगा। अब कैसे आएगा ये तुम मुझे कमेंट में बताओ, ठीक है दोस्त। थ्री से फिर से करेंगे सर, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब फाइव से करेंगे दोस्त, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, और last but not the least seven से करेंगे दोस्त, सेवन वन जा सेवन, थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री मतलब थ्री का क्यूब, थ्री तीन बार आ गया ना बेटा, तो वी कैन राइट थ्री की power three into five into seven, ये भी कंप्लीट हो गया। अब करते हैं सेवन थ्री टू फाइव को, सेवन थ्री टू फाइव को कंप्लीट करते हैं, ठीक है। अरे seven three two five, seven three two five, ठीक। <coughs> ना टू से डिवाइड होगा ना थ्री से डिवाइड होगा बेटा, ये तो नहीं होने वाला। ना टू से डिवाइड होने का ना थ्री से डिवाइड होने का, तो फिर किससे डिवाइड होने का? बच्चा मुझे पानी पीने दो यार, गला जो है ना थ्रोट हलक चिपक रहा है यार। चलो देखते हैं सर ये किससे डिवाइड होने का है। <clears throat> ये टू से भी नहीं होगा, थ्री से, थ्री से नहीं होगा, थ्री से क्यों नहीं होगा? Seven plus three ten twelve nineteen, नहीं ट्वेल्व और सेवनटीन नहीं होगा थ्री से, फाइव से करो सीधा, फाइव फाइव वन जा फाइव, सेवन से फाइव गया टू बचा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, थ्री बचा, थ्री और टू थर्टी टू, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव फाइव जा twenty five, five again five, five two जा टेन, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू नाइनटी थ्री। अब बच्चों ऐसे नंबर्स क्या होते हैं, बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं यार, है ना। चलो फाइव से तो ये होगा नहीं, सिक्स से होगा क्या, सेवन सिक्स से नहीं होगा, सेवन सेवन फोर जा ट्वेंटी एट नहीं हो रहा है, एट से नहीं हो रहा, नाइन से नहीं हो रहा, टेन से नहीं हो रहा, इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, सेवेंटी थ्री नहीं हो रहा, इलेवन से ट्वेल्व नहीं हो रहा, थर्टीन, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, थ्री बचेगा नहीं हो रहा, थर्टीन से फोर्टीन नहीं हो रहा, फिफ्टीन नहीं हो रहा, सिक्सटीन नहीं हो रहा, सेवनटीन, सेवनटीन से भी नहीं हो रहा सर, ये सेवनटीन वन जा सेवनटीन, तो ये बचा वन टू थ्री, नहीं हो रहा सर सेवनटीन से भी, नाइनटीन, नाइनटीन वन जा नाइनटीन, तो बचा टेन, नहीं हो रहा सर, नाइनटीन से भी नहीं हो रहा, ट्वेंटी से भी नहीं होगा, ट्वेंटी वन से भी नहीं होगा, ट्वेंटी टू से भी नहीं होगा, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री वन जा ट्वेंटी थ्री, सिक्स बचेगा, सिक्सटी थ्री नहीं हो रहा ट्वेंटी थ्री से भी, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स, इवन और ऑड से तो होगा ही नहीं, ट्वेंटी सेवन नहीं, ट्वेंटी एट नहीं, ट्वेंटी नाइन नहीं, थर्टी नहीं, थर्टी वन, थर्टी टू नहीं, टू नाइनटी थ्री प्राइम है क्या, thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, थर्टी सेवन देखते हैं यार। Thirty seven into nine, nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, नहीं थर्टी सेवन भी नहीं हो रहा। Thirty eight, thirty nine, forty, forty one, नहीं फोर्टी वन भी नहीं हो रहा। यार लंबे चले गए number. Two ninety three I think prime number है, और अगर प्राइम नंबर नहीं है तो तुम लोग कमेंट में बताना, मैं तो टू नाइनटी थ्री ही लिख दे रहा हूं। बस ऐसे क्वेश्चंस बिध जाते हैं बेटा, ऐसे क्वेश्चंस वन जा। ठीक है, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही कि टू नाइनटी थ्री किसी ना किसी नंबर से तो डिविजिबल है यार। चलो देख लेते हैं, अगर कोई एरर हो तो मुझे बताना आप लोग जल्दी से, ठीक है। तो सर सेवन थ्री टू फाइव को हम लिख सकते हैं फाइव इंटू फाइव यानी फाइव की power two into two ninety three. ठीक, बात क्लियर है? यस सर, बात बिल्कुल क्लियर है। तो भाई इसको जल्दी से देख लो और बढ़िया से अपन फिर चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर टू पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। चलो चले भाई, चलो मूविंग अहेड, आगे चला जाए सर क्वेश्चन टू पे, इसको इरेज कर दिया जाए और अपन क्वेश्चन टू पर आ गए। हमें प्रूफ करना है सर, एक्चुअली दो क्वेश्चंस हैं इसमें, हमें प्रूफ करना है sir seven into eleven into thirteen plus thirteen. पहले ही वाला करते हैं फिर दूसरा करेंगे, ठीक है। दूसरा आपके लिए छोड़ दूंगा मैं होमवर्क में करना, ठीक है। सर क्या होता है जब नंबर्स मल्टीप्लाई में होती है ना चीजें, तो वो एक ग्रुप बनाते हैं। ये पूरा एक ग्रुप हो गया, ये तीनों मल्टीप्लाई में, फिर प्लस लग गया तो प्लस एक वॉल की तरह काम करता है। सर ये बेचारा अकेला रह गया, तो इसको एक काम करते हैं मल्टीप्लाई बाय वन लिख देते हैं, तो ये भी एक ग्रुप बना लेगा, छोटा सही लेकिन ग्रुप हो जाएगा इसका। थर्टीन और वन आपस में ग्रुप बना लेंगे। अब बच्चों इस ग्रुप और इस ग्रुप में आपको देख सकते हो आप थर्टीन और थर्टीन कॉमन है, है ना, thirteen and thirteen is common. बेटा थर्टीन को खींच लो, कॉमन ले लो, थर्टीन को कॉमन ले लेते हैं सर, ब्रैकेट में बचेगा सेवन इंटू इलेवन, बस ये बचेगा यानी सेवेंटी सेवन, ठीक है सर, प्लस यहां बचेगा वन क्योंकि सेवेंटी थर्टीन तो बाहर चला गया, ये आया सर थर्टीन इंटू सेवेंटी एट। अब रुको जरा, अगर आपने इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो आप तो पूरे ही सॉल्व कर दोगे, नंबर ले आओगे कि नंबर क्या है। जैसे मैं कर देता हूं, <clears throat> तुम्हारे लिए कर देता हूं, थर्टीन एट जा वन जीरो फोर, तो फोर लिखा टेन कैरी, थर्टीन सेवन जा नाइनटी एट, नहीं थर्टीन, थर्टीन सिक्स जा थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट, थर्टीन सेवन जा नाइनटी वन, ठीक है नाइनटी वन हो गया। अब नाइनटी वन में टेन ऐड करेंगे तो वन जीरो वन आएगा, कभी कभी छोटे छोटे मल्टीप्लिकेशंस में भी कितनी दिक्कत होती है, है ना। चलो फिर से करते हैं। थर्टीन एट ज़ा one zero four, ten carry, thirteen seven ज़ा नाइनटी वन, उसमें टेन ऐड करेंगे तो वन जीरो बनाएगा, ठीक है। वैसे ये करने की जरूरत नहीं थी पर मैंने तुम्हारे लिए कर दिया है, वैसे करने की जरूरत नहीं थी, ठीक है। अब बच्चों बात समझना, ये जो नंबर है ये है, ठीक है, वन जीरो वन फोर है ये पूरा नंबर। सर इस नंबर के फैक्टर्स वन जीरो वन फोर के फैक्टर्स होंगे, राइट। निकालो सर, सबसे पहला वन तो फैक्टर इसका होगा ही होगा, वन तो सबका फैक्टर होता है, है ना। सर क्या ये नंबर, क्या ये नंबर ये है? हाँ सर यही है। क्या ये नंबर ये है? हाँ ये। देखो चाहे ये हो या ये हो या ये हो, तीनों चारों चीजें आपस में एक ही है, एक ही चीज है। <clears throat> तो सर क्या इस नंबर को हम ये नंबर, जो भी ये नंबर है, ये नंबर का फैक्टर थर्टीन है क्या? हाँ सर थर्टीन है। क्यों है? देखो बताता हूं। इस नंबर से हमने ये बना लिया थर्टीन इंटू सेवेंटी एट। तुम्हें पता थर्टीन इंटू सेवेंटी एट कुछ नहीं बेटा, यही नंबर है, ये पूरा जो क्वेश्चन है। क्या इसको हम थर्टीन से डिवाइड कर सकते हैं आराम से? हाँ सर कर सकते हैं, थर्टीन से थर्टीन कट गया, आराम से कर सकते हैं, तो थर्टीन फैक्टर हो गया। हाँ सर हो गया, ठीक है। क्या इसको अपन सेवेंटी एट से डिवाइड कर सकते हैं? हाँ सर सेवेंटी एट से सेवेंटी एट कट जाएगा, तो सर सेवेंटी एट भी फैक्टर हो गया। सर क्या टू फैक्टर है इसका? हाँ सर इसको टू से भी डिवाइड करा जा सकता है, टू से ये कट जाएगा, है ना, थ्री से भी होगा, फोर से भी होगा, एंड मैनी, एंड मैनी, और भी इसके फैक्टर्स हो सकते हैं, सारे नहीं निकालने, एंड मैनी, दो से ज्यादा निकालने। सर जिस भी नंबर के दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं वो कॉम्पोजिट नंबर होता है दोस्त, और हमें ये कॉम्पोजिट ही प्रूव करने थे, तो अपन क्या बोलेंगे, therefore this number have, this number have more than two factors, more than two factors, दो फैक्टर्स से सर ज्यादा हैं, ठीक है, मोर देन टू फैक्टर्स, ठीक है सर, इसके दो फैक्टर से ज्यादा है, therefore this is a composite number, खत्म, this is a composite number. तो यही अपन को प्रूव करना था। अब बात कर लेते हैं सर उसकी, ठीक है, उस पार्ट की बात कर लेते हैं सर। देखो ये seven into six into five, seven into six, जब तक मल्टीप्लाई चल रहा है ये पूरा ग्रुप है, ये पूरी पावर है इनकी, into four into three into two into one.
फिर है प्लस का फाइव, जैसे ही प्लस लग गया इनका, इनका पूरा का पूरा ग्रुप बस खत्म हो गया। ये ये ग्रुप प्लस फाइव, प्लस फाइव को बेटा मैंने लिख दिया फाइव इंटू वन, क्योंकि फाइव अकेला है ना, <clears throat> अच्छा नहीं लगता भाई कोई अकेला रहे, उसको अकोमोडेट, उसको कोई साथी तो चाहिए पड़ेगा। अब ये थोड़ा सा इधर ले आते हैं इसको, ठीक है, अभी ठीक है, ठीक है चलो। तो सर वही चीज इस पूरे ग्रुप में और इस पूरे ग्रुप में फाइव और फाइव सेम सेम आ रहे हैं, कॉमन है। किडनैप कर लो फाइव को सर, फाइव किडनैप हो गया, ब्रैकेट क्या बचा sir, seven into six into four into three into two, seven into six into four into three into two, three two ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा twenty four, twenty four, four into three into two into one is twenty four, ठीक है। और प्लस का यहां वन बचा, प्लस वन बचा सर, इनका मल्टीप्लाई करते हैं जरा, फाइव इंटू सेवन सिक्स ज़ा forty two, forty two into twenty four, four two ज़ा एट, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, वन जीरो जीरो एट। ये आया सर वन डबल जीरो एट और प्लस का वन, ठीक है सर, ठीक है चलो ओके। अब सर ये हुआ five into one zero zero nine, this is five into one zero zero nine. अब ये जो भी नंबर है बच्चा, ये जो भी नंबर है, यही नंबर तो कन्वर्ट हो गया इसमें, <clears throat> यही नंबर तो कन्वर्ट हो गया इसमें। ऑल्दो ये निकालना नहीं था बेटा, इसमें ये कैलकुलेट नहीं करना था, इसको छोड़ो, ठीक है, ये नहीं करना था। इसको भी अगर मैं करके दिखाऊं तो सर ये क्या बनेगा, बेसिकली ये बनेगा फाइव जीरो फोर फाइव, ये बनेगा। इसको लिखने की जरूरत नहीं होती है बेटा, मैं फिर बोल रहा हूं, हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है। एक्चुअली हमारा क्वेश्चन अब ये बन गया और एक्चुअली हमारा क्वेश्चन ये था, तो तीनों ही चीजें क्वेश्चन है, तीनों ही नंबर सेम चीज को डिनोट कर रहे हैं हमारे क्वेश्चन को। <clears throat> तो बॉस अब बात ये है कि इस नंबर के फैक्टर्स क्या-क्या होंगे, फैक्टर्स क्या-क्या होंगे जल्दी बताओ इसके फैक्टर्स। वन तो सबका फैक्टर होता है, है ना सर, वन तो सबका फैक्टर होगा। क्या इस पूरे नंबर का फाइव फैक्टर है? फाइव से डिवाइड हो जाएगा, ये आराम से हो जाएगा, अपॉन फाइव करोगे फाइव से फाइव कट जाएगा, फाइव है सर। क्या इस पूरे नंबर का वन जीरो जीरो नाइन फैक्टर है? हाँ सर, वन जीरो जीरो नाइन से कट सकता है, वन जीरो जीरो नाइन। सर दो से ज्यादा फैक्टर आ तो गए, हो सकता आगे और भी हो, हो सकता। अपन को लिख देना है this number has more than two factors.
This number have more than two factors. और जिसके मोर देन टू फैक्टर्स होते हैं वो कॉम्पोजिट होता है। Therefore this is a composite number. This is a composite number. यही हमें प्रूव करना था। जल्दी से देख लो भाई, second question is also done. आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे, ठीक है। चलो <clears throat> erasing it, clear. Sir question number three है, इसको भी कॉम्पोजिट प्रूव करना है भाई। नेक्स्ट आराम से हो जाएगा, सेम है सर। थ्री इंटू फाइव इंटू सेवन, ये ग्रुप बन गया, जैसे ही प्लस लगा ये ग्रुप बंद हो गया, प्लस सेवन इंटू वन, सेवन को बेटा सेवन इंटू वन लिख लेना, आपको समझ में आ गया होगा पूरा कॉन्सेप्ट। कॉमन ले लो सर, सेवन और सेवन कॉमन आ रहा है, सेवन कॉमन आ गया, ब्रैकेट में बचा फाइव थ्री जा फिफ्टीन प्लस वन, ये आया बेटा सेवन इंटू सिक्सटीन। अब ये जो नंबर है यही हमारा क्वेश्चन था, बस हमने चेंज कर लिया उसको थोड़ा सा, है ना। तो सर इसके फैक्टर सेवन भी हुआ, वन भी हुआ, है ना। इसके फैक्टर्स क्या होंगे सर? सर पहली बात तो वन तो फैक्टर होता ही है सबका। क्या सेवन से ये डिवाइड हो जाएगा? अपॉन सेवन करो, सेवन से सेवन कट जाएगा, आराम से हो जाएगा सर। क्या सिक्सटीन से डिवाइड हो जाएगा? आराम से हो जाएगा सर। फोर से हो जाएगा सर, एट से हो जाएगा सर, एंड मैनी, और काफी होंगे सर इसके। कितने हैं ये हमें, हमें इस, ये पता नहीं लगाना है कितने, <clears throat> हमें ये पता नहीं लगाना है कि इसमें कितने फैक्टर्स हैं, हमें सिर्फ दो से ज्यादा दिखाना है कि सर एक दो तीन चार ये काफी है, दो से ज्यादा है, बस इतना दिखाना है। अपन क्या लिखेंगे, this number has have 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 has नहीं have, this number have more than two factors, और जिसके मोर देन टू फैक्टर्स होते हैं वही तो कॉम्पोजिट होता है। Therefore the given number is composite.
Clear boss? ठीक है, चलो आगे बढ़े। क्या पानी की एक घूंट और फिर उसके बाद आगे बढ़ा जाएगा, ठीक है। चलो चलिए मूविंग ऑन, आगे चलते हैं सर। बढ़िया से क्वेश्चन नंबर फोर पे चलेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट नया टाइप का क्वेश्चन, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस पहचाननी है आपको, ठीक है। चलो सिक्स की पावर एन हमें चेक करना है कि ये जो नंबर हमें गिवन है, गिवन हमें क्या गिवन है सर, सिक्स की पावर एन हमको गिवन दिया है, ठीक है, दे दिया, ठीक है। और एक और चीज दी है, n for any natural number n, और एन जो है सर वो एक नेचुरल नंबर है, ठीक है। ठीक, बात समझ में आ गई, ठीक है सर। अब मेरी बात सुनना, ठीक है। सिक्स की पावर एन जो भी नंबर है, whatever the number is, चलो सिक्स की पावर वन रखो या सिक्स की पावर टू रख दो, एन की जगह कोई भी नेचुरल नंबर रख सकते हो। मतलब कहने का मतलब है सर एन की जगह आप वन रख दो, टू रख दो, थ्री रख दो, कोई भी नेचुरल नंबर रख दो, क्या ये सिक्स की पावर एन जीरो पर एंड होगा? बेटा अपना आंसर है नहीं, कभी नहीं होगा। एन नेचुरल नंबर पे रखने पे तो बिल्कुल ही नहीं होगा, बिल्कुल जीरो पे एंड नहीं हो सकता है। सुनो मेरी बात सुनना, अगर तुम एन की जगह वन रखते हो, पहले तो मैं लॉजिकल बताता हूं, सिक्स की पावर वन मतलब सिक्स, सिक्स की पावर टू मतलब थर्टी सिक्स, सिक्स की पावर थ्री मतलब तुम्हारा टू वन सिक्स है ना, सिक्स की पावर फोर वन टू नाइन सिक्स। समझ रहे हो? नहीं आ रही समझ में, है ना? तो सिक्स की पावर तुम कुछ भी लिखते जाओ, सिक्स की पावर फाइव, सिक्स की पावर सिक्स, कुछ भी लिखते जाओ तुम, सिक्स की पावर कुछ भी लिखते जाओ बेटा, जो नंबर आएगा वो एंड होगा सिक्स पे, वो एंड होगा सिक्स पे, वो एंड होगा सिक्स पे, वो एंड होगा सिक्स पे। It will end with six. तो ending number can end with digit zero? No. तो पहले तो लॉजिकल वे ये हो गया कि नहीं, वो जीरो पे ही खत्म नहीं होगा। ये तो लॉजिकल सेंस हो गया कि हमने अपने दिमाग से लॉजिक वे में निकाल लिया। लेकिन ऐसे नहीं करना एग्जाम में। एग्जाम में कैसे करना है? एग्जाम में हमें फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक का इस्तेमाल करना है। वो कैसे सर? सुनो, कोई भी नंबर हो, पहले तो मैं बेसिक बता देता हूं, कोई भी नंबर हो जो जीरो पे खत्म होता है, जिसके लास्ट में जीरो हो, जैसे सर मान के चलो सेवन सेवेंटी, सर मान के चलो सिक्स हंड्रेड एंड थर्टी, सर मान के चलो टू फिफ्टी या टू एट्टी, कुछ भी, कोई भी नंबर जो जीरो पे खत्म हो रहा है बेटा, इनके फैक्टराइजेशन जब आप करोगे ना तो यू विल फाइंड एक चीज सब में कॉमन, एक चीज आपको सब में कॉमन मिलेगी, और वो पता क्या है? Presence of two into five, presence of two and five. Two और फाइव एक बार तो जरूर आएगा, कम से कम, ज्यादा हो अच्छी बात है, कम से कम एक बार तो जरूर आएगा। करके दिखाऊं तुम्हें, देखो सेवेंटी का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, टू से जाएगा थर्टी फाइव बचेगा, फाइव से जाएगा फाइव सेवन और ये सेवन, इसका प्राइम फैक्टराइजेशन ये होगा। चलो सिक्स थर्टी का करें, टू से जाएगा two three three one five, three one five, ठीक है, फिर थ्री से जाएगा वन जीरो फाइव, फिर थ्री से जाएगा थ्री थ्री जा, फिर फाइव और सेवन, फिर आएगा फाइव और सेवन, फिर आएगा फाइव और सेवन, नाइन टू से एटीन, हाँ ठीक है सही है। और टू एटी करें अब, टू तो वन फोर्टी हो जाएगा, टू सेवेंटी हो जाएगा, टू थर्टी फाइव हो जाएगा, फाइव सेवन हो जाएगा और सेवन। सर ये आया। अब कोई भी नंबर अगर एंडिंग डिजिट जीरो हो तो सर उसमें आप एक चीज नोटिस करोगे, क्या नोटिस करोगे बच्चों? आप ये चीज नोटिस करोगे कि सर टू इंटू फाइव एक बार आएगा आएगा आएगा। टू इंटू फाइव देखो टू इंटू फाइव एक बार जरूर आएगा, है ना। Two into five will be present. Two देखो ऐसे कर देते हैं, टू इंटू फाइव और टू आ रहे और फाइव आ रहे, हमें उससे मतलब नहीं है, but the presence of two into five will end a number with zero. अगर किसी भी नंबर के प्राइम फैक्टराइजेशन में टू इंटू फाइव आ रहा है, एक बार आए, एक बार ही आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है, वो नंबर जीरो पे एंड होगा, ठीक है, वो नंबर जीरो पे एंड होगा। लेकिन सर हमारे पास जो सिक्स की पावर एन दिया है ये तो है आ, क्या है सर ये सिक्स की पावर एन क्या है भाई? सिक्स की पावर एन को हम लिख सकते हैं सर टू इंटू थ्री की पावर एन, अब भाई टू इंटू थ्री आ गया, हमें टू इंटू फाइव चाहिए यार, रिक्वायरमेंट फाइव की है, यहां तो टू इंटू थ्री है, तो क्या करें भाई, क्या करें, जल्दी बताओ, सोच के बताओ क्या करें। तो भाई तो यहां दिक्कत हो रही है, two into five, five missing है। देखो थ्री है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है, थ्री हो, एट हो, नाइन हो, कोई भी नंबर आए हमें उससे मतलब ही नहीं है। हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, हमारी रिक्वायरमेंट है कि अगर हम सिक्स की पावर एन को जीरो पे एंड कराना चाहते हैं तो जो भी नंबर है सिक्स की पावर एन, एट की पावर एन, यार व्हाटएवर, उसके प्राइम फैक्टराइजेशन में टू इंटू फाइव एक बार जरूर आना चाहिए। पर यहां फाइव मिसिंग है तो अपन क्या बोलेंगे, अपन बोलेंगे five is missing in its prime factor, in its prime factors, in its prime factorization, इसके प्राइम फैक्टराइजेशन में फाइव मिस हो रहा है, है ना। अब तुम n की जगह कुछ भी लिख दो भाई, n की जगह टू लिख दो, फाइव लिख दो, वन लिख दो, कुछ भी लिख दो, टू इंटू फाइव नहीं आएगा इसमें, नहीं आएगा बेटा, करके देख लेना। <clears throat> करके दिखाऊं तुम्हें, देखो मान के चलो सिक्स की पावर फोर है सर, तो सिक्स को अपन ने लिखा टू इंटू थ्री और उसकी पावर फोर, पावर फोर अंदर चली जाएगी, टू की पावर फोर इंटू थ्री की पावर फोर, इसको लिख सकते हैं अपन two into two into two into two, three की power four, three into three into three into three, कहीं आया फाइव? फाइव तो मिसिंग है अभी भी, नहीं आएगा बेटा, नहीं आएगा, इट विल नॉट कम, ठीक है। तो फाइव मिसिंग होने की वजह से ही भैया हम क्या बोलेंगे भाई साहब, सिक्स की power n will not end with zero, will not end with zero. बेटा जीशान सर वो नहीं है कि बस सॉल्व करा दिया और चले गए, पांच मिनट में क्वेश्चन करा दिया और आगे बढ़ गए। जब तक आपको डिटेल में तहकीकात नहीं बता दूंगा, जब तक आप इतनी डिटेल में समझाना नहीं सीख जाते, तब तक मैं क्वेश्चन समझाता रहूंगा डिटेल में, ठीक है। सिक्स की power n will not end with zero for any value of, for any natural value of n, for any natural value of n.
ठीक, ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर फिनिश्ड, खत्म। चलो भाई नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। जल्दी से इसको इरेज कर देते हैं sir. A rectangular courtyard is 18 meter 72 centimeter long and 13 meter 20 centimeter broad. It is to be paved with square tiles of the same size. Find the at least. अच्छा सुनो, मेरी बात सुनो, एक रेक्टेंगुलर कोर्टयार्ड है रेक्टेंगल के शेप में। बेटा मैं हमेशा कहता हूं कि ये एलसीएम एचसीएफ वाली वर्ड प्रॉब्लम्स कॉमन सेंस से यूज करके, कॉमन सेंस का यूज करके तोड़ा करो, ब्रेक किया करो इनको। मैं बताऊं क्यों? कॉमन सेंस लगाओगे ना बहुत जल्दी ब्रेक हो जाएंगी और तुम सोचोगे कैसे होगा क्या होगा, ये सोचते रहोगे तो टाइम भी चला जाएगा और दिक्कत हो जाएगी। चलो ये रेक्टेंगुलर कोर्टयार्ड है सर, लेंथ है अपने पास, जो लेंथ ऑफ द कोर्टयार्ड है 18 मीटर 72 सेंटीमीटर, 18 मीटर 72 सेंटीमीटर। सर सेंटीमीटर में चेंज करो, एक यूनिट होनी चाहिए, 18 इंटू हंड्रेड, सर ये सेंटीमीटर में चेंज हो गया 1800 सेंटीमीटर और प्लस 72 और कर दो, इट विल बी बच्चा 1800 प्लस 72 मतलब 1872 सेंटीमीटर। ऐसे ही बच्चों ब्रेथ की बात करें अगर, ब्रेथ, ठीक है, <clears throat> ब्रेथ दी 13 मीटर 20 सेंटीमीटर, 13 मीटर 20 सेंटीमीटर, तो सर ये 1320 हो जाएगी, है ना, 13 इंटू हंड्रेड, क्योंकि मीटर से सेंटीमीटर में करना पड़ेगा ना, तो 1300 और 20 यानी 1320 सेंटीमीटर हो गई। ठीक है सर, लिख दो 1872, यहां लिखेंगे 1872 सेंटीमीटर और यहां लिखेंगे 1320 सेंटीमीटर। अब देखो वो बोल क्या रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमें इस रेक्टेंगुलर कोर्टयार्ड को स्क्वायर टाइल्स से भरना है। लो स्क्वायर टाइल्स, ठीक है, एक टाइल लगा दी स्क्वायर, दूसरी टाइल लगा दी स्क्वायर है, सब स्क्वायर टाइल्स है, सब स्क्वायर टाइल्स है, ठीक है, ये स्क्वायर टाइल्स है, अपन को भरना है, इसको फिल करना है, ठीक है सर। और किस हिसाब से भरना है, ठीक है, सेम साइज की, how many least possible number of such tiles are. अब मेरी बात सुनो, <clears throat> बहुत गौर से सुनना।
<coughs> कॉन्सेप्ट ये है कि आपको जो करना है, अरे करंट लग गया यार हल्का सा, जो करना है इन दो नंबर से करना है, 1872 और 1320। अब अगर हम इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो इन दोनों नंबरों से बड़ा नंबर आएगा, ठीक है, it will be a bigger number. और अगर हम इसका एचसीएफ निकालते तो इन दोनों नंबरों से छोटा नंबर आएगा, स्मॉलर नंबर, एचसीएफ छोटा नंबर आएगा, ठीक है। हो सकता है इन दोनों के किसी एलसीएम क्या होता है ना, <clears throat> दोनों नंबर से या तो ये किसी एक के बराबर आ सकता है या फिर उनसे बड़ा आएगा। एचसीएफ या तो दोनों के में से किसी एक के बराबर आ सकता है या उनसे छोटा आएगा। थोड़ा लॉजिक लगाओ, दिमाग लगाओ। 18 मीटर मान के चलो, 1872 मत देखो उसको अभी आप, 18 मीटर है, ठीक है, और लेंथ और ब्रेथ है 13 मीटर कुछ, ठीक है, 18 पॉइंट समथिंग, 13 पॉइंट समथिंग, ठीक है। यार एक हॉल है 18 मीटर लंबा और 13 मीटर चौड़ा, मतलब 18 मीटर 72 सेंटीमीटर, 18.72, वो अभी पॉइंट में अभी थोड़ी देर के लिए मैं जो कॉन्सेप्ट बताना चाह रहा हूं उस पर ध्यान दो कि सर एक हॉल है 18 मीटर एंड 13 मीटर, 18 बाय 13, क्या इसके अंदर जो अपन टाइल्स लगाएंगे वो 18 और 13 से कम टाइल्स आएंगी, नंबर ऑफ टाइल्स क्या ज्यादा आएंगी? ऑब्वियसली ज्यादा आएंगी भाई, ऑब्वियसली ज्यादा आएंगी, आएगी ना ज्यादा, यस और नो? यस सर, ज्यादा आएंगी। और ज्यादा का मतलब है बच्चों एलसीएम, आपको यहां एलसीएम निकालना पड़ेगा। चलिए सर इन दोनों का अपन निकालते हैं एलसीएम। बात समझ में आ गई क्या? बात समझ में आ गई, यस और नो? बात समझ में आ गई क्या? इस क्वेश्चन को पढ़ो अच्छे से आप जरा। चलो अब करते हैं अपन इसका एलसीएम फाइंड, ठीक है। चलो एलसीएम निकाल लेते हैं भाई। कैसे निकलेगा सर? अरे भाई एलसीएम तो निकाल लो यार कम से कम अब। <laughs> एलसीएम प्राइम फैक्टराइजेशन से ही निकालेंगे और क्या, हमारे सिलेबस में तो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ एरिथमेटिक्स ही है, तो उसके हिसाब से तो हमें प्राइम फैक्टराइजेशन इस्तेमाल करना पड़ेगा। जी सर। चलो भैया 1872, 1872 का पहले प्राइम फैक्टराइजेशन कर दें। 1872, टू से चलते हैं, टू नाइन ज़ा एटीन, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा एट, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू एट ज़ा sixteen, two three four nine three six four six eight, ठीक है। टू वन ज़ा टू वन ज़ा टू सेवन ज़ा थ्री, थ्री ज़ा नाइन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थर्टीन और थर्टीन, ठीक है। Two into two into two into two यानी टू की पावर फोर, टू की पावर फोर इंटू थ्री की पावर टू इंटू थर्टीन की पावर वन या थर्टीन ओनली, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट इज थर्टीन ट्वेंटी, ठीक है भाई। टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, जीरो, टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, जीरो, टू, टू वन ज़ा टू सिक्स ज़ा टू फाइव ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा थ्री फाइव ज़ा फाइव, इलेवन, इलेवन, वन, टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट यानी टू की पावर थ्री। बेटा यहां लिखेंगे हम टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर वन इंटू फाइव की पावर वन और इलेवन की पावर वन, फाइव और इलेवन। सर यहां लिखते हैं फाइव की पावर वन और इलेवन की पावर वन। अब देखो एलसीएम कैसे निकालते हैं, फिर से समझाता हूं, हर क्वेश्चन एक तरह से नया समझाता हूं मैं। एलसीएम में बच्चों बड़ी पावर लेते हैं जितने भी नंबर, जैसे टू की पावर फोर और टू की पावर थ्री, तो बड़ी पावर ले लेंगे, टू की पावर फोर ले लेंगे। सर क्या ले लेंगे, टू की पावर फोर हम बड़ी पावर ले लेंगे, ठीक है, इनटू बच्चों थ्री की पावर टू और थ्री की पावर वन, सर बड़ी पावर थ्री की पावर टू है, थ्री की पावर टू उठा लेंगे बच्चों अपन, ठीक है, इनटू फाइव की पावर वन, ऊपर तो फाइव की पावर है ही नहीं सर, छोड़ना नहीं बेटा, है ही नहीं ऊपर तो कोई मतलब नहीं, फाइव की पावर वन ले लो, खत्म, इनटू इलेवन की पावर वन, सर ऊपर तो यहाँ इलेवन की पावर कुछ है ही नहीं, कैसे हम बड़ी और छोटी पावर उठाएंगे, इसी को उठा लो, नहीं है कोई तो इसी को उठा लो, ठीक है। सर थर्टीन की पावर वन, सर नीचे तो यहाँ थर्टीन है ही नहीं, थर्टीन नहीं है तो छोड़ो, थर्टीन को उठा लो भाई, नहीं करो कंपेयर, पावर वावर हटाओ, थर्टीन लिख लो। सर इनको सॉल्व करते हैं, ये एलसीएम आ गया और यही बेटा गौर से सुनना हमारे पास आ जाएगा आंसर। टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट टू ज़ा सिक्सटीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन इंटू फाइव इंटू थर्टीन, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, वन फोर्टी थ्री, ठीक है। सिक्सटी नाइन ज़ा वन फोर फोर, सिक्सटी नाइन ज़ा वन फोर फोर, into five into one forty three. जितना भी आए आंसर बताएं, जितना भी आए आंसर बताना बेटा, ठीक है। I guess यहां कुछ गड़बड़ हो रही है। ओके, हम्म, देखूं जरा कितना आंसर आ रहा है। One four four into five into one four four into five into one forty three, one zero two nine six zero. तो बहुत बड़ा आंसर आ रहा, बहुत ज्यादा लंबी टाइल्स आ रही हैं ये तो। <laughs> ऐसे करते हैं, इसको दूसरे तरह से करते हैं। ये इतनी सारी टाइल्स तो नहीं आएंगी, तो ये हो गया गलत, ये तो होना है अपना गलत हो गया, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, एक काम करते हैं अपन, हम्म, इसको भी साइड में कर देते हैं, इसका यूज करेंगे। देखो एक काम कर देते हैं अपन, each side of the tile निकालते हैं जो कि होगा इन दोनों का कॉमन डिवाइजर यानी एचसीएफ। तो अपन निकालते हैं each side of a square tile, square tile की ईच साइड निकालते हैं सर, ठीक है। कैसे आएगी? Actually each side square tile की जो भी होगी ना वो दोनों की कॉमन डिवाइजर होगी। कॉमन डिवाइजर इसलिए होगी क्योंकि एग्जैक्टली वो ऐसे भर देगी, है ना, वन टू थ्री फोर फाइव, तो वन थ्री टू जीरो को कुछ ना कुछ वो डिवाइड कर देगी, परफेक्टली डिवाइड करेगी। ऐसे ही वन एट सेवन टू को भी वो डिवाइड कर सकती है। तो कॉमन डिवाइजर का मतलब है एचसीएफ की बात हो रही, तो एचसीएफ निकालेंगे वन एट सेवन टू और वन थ्री टू जीरो का। चलो यहीं से निकाल लेते हैं। एचसीएफ में क्या होता है, छोटी पावर और कॉमन वाली चीज आती है बस। सर इन दोनों में टू की पावर फोर और टू की पावर थ्री कॉमन, सर क्या आ रहा है, छोटी पावर कॉमन बताओ। टू की पावर थ्री छोटी है, कॉमन आ जाएगी, ठीक है सर।
ठीक है, क्लियर है सर। थ्री की पावर टू और थ्री की पावर वन में छोटी पावर बताओ। थ्री की पावर वन छोटी है और कॉमन है बेटा, दोनों में थ्री की ही है, तो थ्री की पावर वन कॉमन आ जाएगी। अब कुछ नहीं आएगा कॉमन क्योंकि थर्टीन यहाँ है पर थर्टीन यहाँ नहीं, ठीक है, फाइव यहाँ है पर फाइव यहाँ नहीं, इलेवन यहाँ है पर इलेवन यहाँ नहीं, तो इनको छोड़ दिया जाएगा। एचसीएफ आया टू टू सा फोर टू सा एट, एट थ्री सा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आया सर। एचसीएफ आया ट्वेंटी फोर, तो इसका मतलब twenty four centimetre, twenty four centimetre ये आ गई ईच स्क्वायर साइड की, ईच स्क्वायर साइड की क्या आ गई भाई, लेंथ। अब थोड़ा सा अपन को मेंसुरेशन पे ध्यान देना पड़ेगा। मेंसुरेशन क्या होती है बच्चों? अगर आपको ईच स्क्वायर साइड दी है, आपको रेक्टेंगल पूरा एरिया दिया जो आपको स्क्वायर टाइल्स से कवर करना है, तो area of this divided by area of tile आपको नंबर ऑफ टाइल्स दे देगा। क्या दे देगा sir? Number of tiles, number of tiles, देखा मैं भी घूम गया था इस क्वेश्चन में, is equal to area of that portion जो आपको टाइल से भरना है, तो area of courtyard, rectangular courtyard, ये डिवाइड हो जाएगा area of one tile, area of one tile, area of square tile, है ना बच्चों। Area of courtyard length into breadth होगा क्योंकि रेक्टेंगल है, तो वन एट सेवन टू इंटू ये लेंथ हो गया। ब्रेथ क्या है सर? ब्रेथ है one three to zero, one three two zero centimetre, centimetre में चल रहा है ना। और सर जो एचसीएफ आया था वो एरिया ऑफ वन टाइल निकालने के काम आएगा। ये ईच साइड स्क्वायर की ईच साइड है, साइड इंटू साइड होता है बेटा एरिया ऑफ स्क्वायर, तो twenty four into twenty four side into side, ठीक है। चलो सर कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। <clears throat> सर इसको सिक्स से और इसको सिक्स से कट करो, सिक्स से इसको सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, इसको भी सिक्स से कर दो, सिक्स फोर जा फोर से थ्री वन टू को करो डिवाइड, फोर सेवन जा twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, तो थ्री बचा थर्टी टू, फोर एट जा थर्टी टू, ठीक है, सेवेंटी एट आया इन टू, ठीक है, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर एट जा थर्टी टू, ठीक है। सर अब इन दोनों को भी सिक्स से डिवाइड करो, सिक्स और सिक्स, सिक्स टू जा, सिक्स टू जा और जीरो, ये आया सिक्स फोर जा, फोर से इसको डिवाइड कर दो, फोर फोर जा नहीं फोर फाइव जा फिफ्टी फाइव आएगा, फिफ्टी फाइव मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव एट जा फोर्टी की जीरो, फोर कैरी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और फोर थर्टी नाइन, और ये भी थर्टी नाइन।
Zero nine nine ten eleven twelve की two four, four two nine zero tiles बेटा, फोर टू नाइन जीरो। हाँ ये आंसर सही लग रहा है यार सुनने में भी कि चार हजार दो सौ नब्बे टाइल्स की जरूरत पड़े, है ना। तो ऐसे निकालना बच्चों, प्लीज कैलकुलेट लाइक दिस। ये ऐसे ही होगा, एरिया वेरिया का फॉर्मूला लगेगा, डायरेक्टली नहीं हो सकता है आपका, ठीक है। डन, जल्दी से ले लो बेटा स्क्रीनशॉट। फिफ्थ क्वेश्चन भी खाया, खत्म हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं, चलो ये रहा question number six. In a morning walk three person step off together, their steps measure 80 centimeter, इतना इतना, what is the minimum distance each should walk so that they can cover the distance in complete steps? अरे आसान है, स्टेप वाले जब भी आए एलसीएम ले लिया करो। देखो सुनो, ये तीन लोग हैं ए बी सी, इन्होंने एक साथ चलना शुरू किया, ठीक है। इन्होंने एक कदम लिया तो इनका एक कदम 80 सेंटीमीटर का आया, यहां आ गया ये 80 सेंटीमीटर एक कदम में, एक स्टेप में। इन्होंने एक स्टेप लिया, ये आ गए 85 सेंटीमीटर, इनका इनका एक कदम एक स्टेप ज्यादा लंबा है। इन्होंने एक स्टेप लिया तो ये आ गए सर 90 सेंटीमीटर, ये कुछ ज्यादा ही लंबा, इनका लंबे लंबे पैर हैं इनके, ठीक है। तो एक कदम है, एक स्टेप, ये दूसरा स्टेप लेंगे तो फिर 80 हो जाएगा, यहां आ जाएगा 80, यानी 160 हो जाएगा। ये एक और स्टेप लेंगे दोस्त तो यहां आ जाएंगे सर ये, है ना, 85 और तो अपना ये 170 हो जाएगा। ये एक और स्टेप लेंगे दोस्त तो ये जाने कहां पहुंच जाएंगे, लंदन पहुंच जाएंगे ये तो 90 सेंटीमीटर। तो इनका तो भैया कुछ ना कहो, बहुत आगे है। तो ये स्टेपिंग दे दी इनकी कि एक कदम दूसरा कदम, तो भैया पहला बंदा है छोटी हाइट होगी तो 80 80 सेंटीमीटर, दूसरा बंदा 85 85 सेंटीमीटर, थर्ड वन 90 90 सेंटीमीटर, ठीक है, ये चल रहा है। What is the minimum distance each should walk so that he can cover that he can cover the distance in complete steps? Easy है, मतलब एक तरह से पूछ रहे हैं कि दो तीनों का जो कॉमन डिस्टेंस आए वो क्या होना चाहिए कि एक्चुअली वो तीनों डिविजिबल हो सेम से। तो कुल मिला के वो आपसे एलसीएम पूछ रहे हैं, एलसीएम लो जल्दी से और कहानी खत्म करो। आपसे एलसीएम पूछा जा रहा है क्योंकि डिस्टेंस तो यार बढ़ता जा रहा है, बढ़ना बढ़ना बढ़ना, तो आंसर तो बड़ा ही नंबर आएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो एलसीएम ऑफ 80, 85 एंड 90, ठीक है, ये एलसीएम निकालना है बच्चों अपन को।
तो अपन को ये निकालना है, ठीक है। चलो 80, 85, 90, सर 80 का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, ये आएगा 2 into 40, 2 into 20, 2 into 10, 2 into 5, 2 into 2 into 2 into 2 into 5, 16 5 80, बिल्कुल सही है, 85। सर जी ये 5 से जाएगा, 2 से और 3 से तो जाएगा नहीं, तो 5 से जाएगा। 5 यहां लिख देता हूं मैं, 5 इंटू फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो 17 ही आएगा, 17 फाइव ज़ा एटी फाइव, ठीक है सर। नेक्स्ट है 90, 2 45 आया है ना, 2 45 आ गया, इसको इधर ही लिख देते हैं यार, ठीक है। और 3 15 3 5 5, 3 3 ज़ा 9 और 9 10 बिल्कुल सही है सर। एलसीएम लेने के लिए ऑब्वियस सी बात है हम बड़ी पावर उठाते हैं और जो कॉमन नहीं आए उनको भी उठा लेते हैं, किडनैप तो सभी होते हैं बेटा, ठीक है। तो इसको पावर पावर फॉर्म में लिखते हैं सर। सर ये आया 2 की पावर 3, नहीं 2 की पावर 4 इंटू 5, 2 की पावर 4 इंटू 5, ठीक है सर। ये आया 5 की पावर 1 इंटू 17, 5 की पावर 1 इंटू 17 की पावर 1, ये आया सर 2 की पावर 1, 3 की पावर 2, 2 की पावर 1 इंटू 3 की power 2 into 5, 5 that is 5 की पावर 1, ठीक है। गौर से सुनना बेटा, एलसीएम जब लिया जाता है तो 2 की पावर 4 और 2 की पावर 1, इनमें कॉमन में सबसे बड़ा ले लिया जाता है। 2 की पावर 4 सबसे बड़ी है सर, ले लिए 2 की पावर 4 ले लिए, ठीक है सर। इनको कट लगा देते हैं ताकि समझ में आ जाए कि हाँ ये हो गए, इंक्लूड हो गए। <clears throat> सर 5 की पावर 1, 5 की पावर 1, 5 की पावर 1, तो 5 की पावर 1 ही आएगी, बड़ी पावर ली जाती है। अब बड़ी पावर क्या है, तो सेम ही पावर है, इनको भी कट कर दो sir, cut cut cut. Sir 3 की पावर 2 बची, यहां कहीं और 3 की पावर 2 नहीं है कंपेयर करने के लिए, छोड़ो तो अपन 3 की पावर 2 पूरा पूरा लिख लेंगे सर। कट लगाओ 3 की पावर 2 पे, 17 की पावर 1 है सर, 17 की पावर और कहीं नहीं है तो अपन 17 भी इंक्लूड कर लेंगे, ठीक है। चलो भाई सॉल्व करते हैं। टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव ज़ा एट्टी, ठीक है, और थ्री थ्री ज़ा नाइन, एट नाइन ज़ा seventy two, seven twenty into seventeen, seventeen two ज़ा थर्टी फोर की फोर, थ्री कैरी, सेवनटीन सेवन ज़ा वन वन नाइन, वन ट्वेंटी और one twenty two, one two two four zero metre.
This is our answer. ठीक है भाई, जल्दी से देख लो। Let us finish this also. Sixth वाला कंप्लीट हो गया अपना, ठीक है। <coughs> चलो भाई आगे चलते हैं। ओके भाई रुक जाओ, ये सेंटीमीटर होगा, मीटर नहीं होगा, सब सेंटीमीटर में थे तो ये सेंटीमीटर होगा और आंसर हम सेंटीमीटर मीटर, देखो नहीं नहीं ठीक है, आंसर सही है, ये सही आंसर ठीक है। मीटर और सेंटीमीटर में चेंज कर सकते हो इफ यू वांट, ठीक है। Seventh question and I think ये लास्ट क्वेश्चन है। यस, सेवेंथ क्वेश्चन और करते हैं बेटा। On a morning walk three person step out together and there, अरे वही है स्टेप आउट टुगेदर, एलसीएम निकालो भाई, क्या ही कहें, ठीक है भाई जल्दी से स्टेप, वही स्टेप वाला है, thirty centimetre, thirty six centimetre and forty centimetre. भाई जल्दी से इनका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, two into three into five, ठीक है, two into three into five, power one है सबकी, one one one, thirty six, two into तो आया अपना एटीन, टू इंटू, ठीक है, टू की पावर टू इंटू थ्री की पावर टू आएगा बेटा, जब इसका आप प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे तो ये आएगा फोर्टी, टू इंटू तो ट्वेंटी हो गया, टू इंटू टेन हो गया, टू से डिवाइड, टू टू सा फोर, फोर टू सा एट, एट फाइव सा फोर्टी, टू की पावर थ्री इंटू फाइव, टू की पावर थ्री इंटू फाइव, फाइव की पावर वन, ठीक है सर, समझ आ रही है बात, यस और नो? <clears throat> ठीक है, ओके। अब हमें इसका एलसीएम लेना है, तो एलसीएम आपको पता है, एलसीएम में बड़ी बड़ी पावरें ली जाती हैं और जो कॉमन नहीं आए तो भाई उसको भी ले लिया जाता है। टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री में टू की पावर थ्री सबसे बड़ी है, कॉमन आ गया, मतलब वही ले लिया और इनको कट कर दिया कि इनका काम हो गया तमाम, ठीक है। इनटू बेटा थ्री की पावर वन और थ्री की पावर टू, यहां थ्री की पावर कोई नहीं है, भूल जाओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। थ्री की पावर वन और थ्री की पावर टू में थ्री की पावर टू बड़ी है, लिख लिया बेटा बड़ी पावर, और इन दोनों को भी कट कर दो क्योंकि इनका काम तमाम, ठीक है। सर फाइव की पावर वन और फाइव की पावर वन, यहां तो फाइव की पावर वन है ही नहीं है, फाइव की पावर कुछ है ही नहीं है, छोड़ दो। फाइव की पावर वन और फाइव की पावर वन में बड़ी पावर जो हो वो ले लो, यानी फाइव की पावर वन ही बड़ी है, वही ले ली, इनको भी कट कर देना, सब इंक्लूड हो गए। टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट इंटू फाइव इंटू नाइन, एट फाइव ज़ा फोर्टी, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, आंसर है थ्री सिक्सटी सेंटीमीटर, ठीक है। This is our answer. What is the minimum distance each should walk so that each can cover the, uh, same distance and complete steps? तो 860 centimeter is our perfect answer. जल्दी से कर लो भाई, ये भी खत्म हो गया।
चलो सर डन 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 हो गया भाई, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट तो नहीं है भाई, अब अपन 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 क्लियर कर देते हैं और अपन खत्म करते हैं आज का सेशन। सात क्वेश्चन हो गए, वर्ड प्रॉब्लम्स थी, कंपोजिट नंबर प्रूव करने को थे और प्राइम फैक्टराइजेशन था और सिक्स की पावर एन टाइप के क्वेश्चंस थे। तो चार टाइप्स के क्वेश्चंस हमने आज अच्छे से समझ लिए। नेक्स्ट बहुत जल्दी से आ जाएगा आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पार्ट टू, सो दैट आप चैप्टर वन टेंशन फ्री होके कर लो कंप्लीट, समझ लो प्रॉपरली, और जब एग्जाम देने जाओ तो टेंशन फ्री होके जाओ बिना डर के, क्योंकि डर के आगे जीत है बॉस, डर के आगे निकल गए तो जीत जाओगे, है ना। तो सर आप हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हैं, वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. आप हमारी ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हो और यूट्यूब चैनल तो आपको पता ही है। ऐप इंस्टॉल करने के लिए आप क्या करोगे, आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और ऐप सर्च करनी है Magnet Brains. जैसे ही आप Magnet Brains टाइप करोगे आपको ऐप मिल जाएगी, इंस्टॉल कर लो और बढ़िया से आप पढ़ाई कर सकते हैं। हमारी ऐप पर भी, हमारी यूट्यूब चैनल पर तो आप करते ही हैं ऑब्वियसली, और हमारे वेबसाइट पर भी, ठीक है। क्लास किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के कोई भी सब्जेक्ट हो बेटा, आपको प्रॉपरली सारे videos, quality educational videos provide करता है Magnet Brains, and that too free of cost, without any money, without any cost. क्यों? क्योंकि भाई आपका भला चाहते हैं हम, वी वांट योर गुड। आप बढ़िया टॉप करो क्लास में, और क्या चाहिए भाई। हाँ, रिटर्न में एक चीज जरूर चाहिए कि रेगुलर पढ़ाई करो, गैप नहीं करो, कंसिस्टेंसी रखो, रेगुलरिटी रखो, क्योंकि रेगुलरिटी के बिना कुछ नहीं हो पाएगा दोस्त। सोचो अगर सूरज जो रेगुलर बेसिस पे राइज होता है और रेगुलर बेसिस पे सेट होता है, अगर उसकी रेगुलरिटी टूट जाए तो दुनिया का क्या हाल होगा, समझ रहे हो ना। रेगुलर बेसिस पे जो बरसात होती है उसका टाइम चेंज हो जाए, सर्दियों में बरसात होने लगे, सर्दियों का टाइम चेंज हो जाए, दिसंबर से भाई वो मार्च अप्रैल मई जून में आने लगे, है ना, गर्मियों का टाइम चेंज हो जाए, उनकी इरेगुलरिटी हो जाए, तो भाई क्या होगा इस दुनिया का। तो रेगुलर रहना बहुत जरूरी है। चलो दोस्त, जल्दी मिलेंगे next session. Till then happy learning, take care, bye.